नमस्कार दोस्तों, मैं शैली आनन, आप सभी का स्वागत करती हूँ शैली आनन टॉकीज पर दोस्तों, आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, प्रसन होंगे, हैपी होंगे, अपने परिवार के साथ मस्त होंगे, जैसे हम है दोस्तों हमारी खुशी में आप लोगों का बहुत बढ़ा हाथ है सबसे पहले तो मैं आप सभी को धन्यवाद करना चाहूंगी कि आपने हमारे पेज को और हमारे चैनल को बहुत प्यार दिया हमारी मेहनत पूरी तरीके से सार्थक हुई है आज ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि बहुत बहुत दिनों से बहुत सारे दर्शक एक ही चीज के लिए बोल रहे थे कि परिंदे को दुबारा से स्टार्ट किया जाए परिंदे को दुबारा से शुरू किया जाए तो दोस्तों पीछे पिछला साल कुछ ऐसे था कि जिसमें हमारी तबियत ठीक नहीं थी इसी वज़े से हमारी जितनी भी टीम थी वो काम नहीं कर पाई लेकिन अब क्योंकि आप लोगों की बातों से हमारा मनुवल बड़ा है इसी लिए हम परिंदे का लाइफ सेशन दुबारा से स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों अब परिंदे का साटर्डे को जिस तरीके से हम लोग हर शनीवार को साथ बज़े परिंदे को आपके सामने लेके आते थे उसी तरीके से परिंदे अब दुबारा से शुरू होगा मैं आप सभी से ये कहना चाहती हूँ जो जो परिंदे के एपिसोड से जुड़ना चाहते हैं जो कि उसकी लाइफ से जुड़ना चाहते हैं हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर दे रहे हैं उस पर प्लीज आप अपना मैसिज दीजिए उस पर आप अपना मैसिज भेजिए वाट्साप नंबर है वो उस पर आप अपना मैसिज कीजिए कि आप परिंदे के अंदर आना चाहते हैं लाइफ सेशन में तो हमारी टीम आपसे संपक करेगी और आप लोग परिंदे में आएंगे दूसरी बात सबसे ज़्यादा कमेंट्स जो आते हैं सभी जितने भी दर्शक हैं या जितने भी डैडी के चाहने वाले हैं डैडी की तो खैर दुनिया ही चाहने वाली है लेकिन हमारे पेज पर भी डैडी के पेज़ पर भी और चैनल पर भी सबसे जादा एक ही डिमांड रखी जाती है कि संतोश आनंजी से हमारी मुलाकात करा दीजिए दोस्तों ये भी बहुत जल्दी हम कराएंगे लेकिन उसके लिए एक पब्लिक मीटिंग रखेंगे और अभी ऐसा कोई अभी इस तरीके के हालात नहीं हैं कि हम लोग एक पब्लिक मीटिंग रखते हैं तो हम लोग ये कभी नहीं चाहेंगे कि आप आपका मनोबल तूटे आप लोग इसी तरीके से प्यार और सने बनाए रखिए हमारे पेज के साथ, हमारे चैनल के साथ, हम लोग हमारी टीम पूरी यही कोशिश करती है कि हम संतोश आनंजी को जादा से जादा आप लोगों के साथ जोड़े हैं और उसका हमें ही सोशल मीडिया ही तरीका लगता है और इस चीज में हम लोग बहुत सार्थक भी हुए हैं क्यूंकि आप लोगों ने अपना प्रेम जो कि आपका प्रेम है आनन्द साहब के लिए वो तहे दिल से उनको दिया है उनके पेज पर हमारे पेज पर और चैनल पर लाइब सेशन संतो शानन जी के भी पेज पर शुरू हो रहा है जल्दी नमबर एक ही है आप लोग प्लीज आप जो भी जिस भी फील्ड में जिस भी शेत्र में आप लोग आर्टिस्ट हैं जिस भी शेत्र के आप आर्टिस्ट हैं उसी चीज का उसी कला का एक वीडियो और उ और वन बाइवन हर लाइव सेशन में कोई ना कोई कलाकार आएगा ये बात तो एक रही अच्छा एक चीज और है कि कई बार मैंने ये देखा है कि रिदिमा को भी आप लोग बहुत प्यार करते हैं बहुत केरिंग हैं उसके लिए भी आप सब के आशिरवात से रिदिमा भी अच्छी तरह पढ़ाई कर रही है और इसी तरीके से उसे सने आशिश देते रही है अभी में जादा आपका वक्त नहीं लूँगी और हम दुबारा से अपने लाइव सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं तो आप लोग अपना सने और प्यार बनाईए ज्यादा से ज्यादा उसको पसंद कीजिए जितने भी आर्टिस्ट आते हैं उनको प्लीज शेयर कीजिए क्योंकि हमारा केवल और केवल एक ही कंसेप्ट है परिंदे या लाइव सेशन में जिस भी आर्टिस्ट को लेके आना कि उसको ज्यादा से ज्यादा हम लोग शेयर करें तो प्लीज यह कम जनता ही कर सकते हैं तो इस सैटरडे से हम लोग अपना लाइफ सेशन इस्टार्ट कर रहे हैं आप लोग सात बजे शाम के सात बजे आप लोग परिंदे से जुड़िएगा और फिर उसका प्रीमियर हम लोग फेस्बुक पर करेंगे उसके बाद और चैनल पर टेलेकास्ट हो मैं संतोशानन जी कहना चाहूंगी और अच्छा कहने की हिम्मत भी तभी होगी जब आप लोग मुझे पूरा आशीश देंगे मेरा समर्थन करेंगे और मैं तभी अनन साहब के डैडी के गीत गाने की हिम्मत कर पाऊंगी और ऐसे बहुत सारे गीत हैं जो कि उन्होंने लिख कहना चाहती हूं कि मेरा एक मानना ये है कि हम नेचुरल क्योंकि संतोशानन जी ने हमेशा डैडी ने जो भी काम किया है अपनी शर्तों पर काम किया है एक ओरीजिनल काम किया है हम नहीं चाहते कि उसमें कोई भी आटीफिशल कोई भी आटीफिशल पॉइंट को उसमें नहीं है, हम ओरीजिनल चीज, हम ओरीजिनल जो उनकी कविता हैं, उनको उसी तरीके से आपके सामने रखते हैं, हम वीडियोज को एडिट नहीं कराते हैं, हम यह चाहते हैं, कि जो बात डड़ी अपने मुक्स से कहते हैं, वो डिरेक्ट आपके सामने जाए, और उसको आप सम लिखे वे हैं आपको ज्यादा तर आपको फिल्मी गीतों का तो पता है बहुत सारी मंच की उनकी कवीता है आपको पता है लेकिन कुछ कवीता ऐसी है जो उन्होंने अपने बच्पन में भी लिखी थी वह संक्लन है वह दीरे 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 हम आपके सामने लेखे आएंगे जि वीडियो आपके सामने लेके आएंगे क्योंकि आपका भी जुड़ाव संतोश अनंजी से इसी लिए है क्योंकि वो वो तो खेर अपने आप में कीवदनती हैं लेकिन वो ओरीजिनल एक कलाकार हैं और वो हिमाले हैं साहित्ते में हिमाले हैं तो उनके लिए तो कुछ भी कहना मुझे लगता है पूरा होता ही नहीं है वो तो अपने आप में परिपूर्ण है अब हम इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे और फिर से मैं यह कहूँगी कि हमारे लाइव सेशन्स से ज़्यादा जुड़िए कलाकारों का मनोबल बढ़ाईए बहुत सारे कई बर से हमारे साथ जुड़ते रहिए अगर हमें कुछ नहीं भी आता है तो आप हमको सिखाईए दिरे दिरे हम सीख सीख के कुछ तो नया करेंगे ही कुछ तो कोशिश करेंगे ही नया करने की और अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करूंगी और दो लाइन कहना चाहूंगी आप सबी से संगीत एक ऐसी चीज है जो इतना बड़ा सागर है जहां पर जिसकी घहराई में जितने चले जाओगे यह उसकी डेप्ट पता ही नहीं चलती है तो संगीत से एक डेड़ी का गीत है उसका मैं मुखड़ा आपको सुनाती हूं और फिर यहीं पे अपनी आज की वीडियो को इसको समाप्त करेंगे आशिरवाद दीजेगा मुझे गाना नहीं आता है पर हाँ एक चीज है कि संतोश आनन जी सौबागे से पिता जी है तो वो तो ब्लड में है थोड़ा बहुत तो गाई ही लेंगे संगीत जाहा है गीत वाहा है प्रीत वाहा है प्रीत वाहा मनमीत जाहा संगीत जाहा है गीत वाहा है प्रीत वाहा बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिएगा शेयर कीजेगा लाइक कीजेगा नमश्कार धन्यवाद